देश में सिक्षा विवस्था की जो हालत है वो किसी से छुपी नहीं है चाहे प्राइमरी सिक्षा हो चाहे इंटरमीडियेट हाई स्कूल ये सिक्षा हो माध्यमेक सिक्षा हो और चाहे कॉलेज सिक्षा हो हर इस्तर पर देश के सिक्षा बहुत बुरी हालत में पहुँच गई है जहां तक प्राइमरी और बेसिक सिक्षा की बात है तो सरकारी स्कूनों का भट्टा बिठा दिया सरकारों ने शादी ये बहुत जान बूच कर पूरे शड़ेंतर के साथ किया गया कारिया है और मैं समझता हूँ ये इस तरह का कारिया है कि जो गरीब लोग हैं जो दबे कुछले शोशित पिड़ी समाज के लोग हैं उनके बच्चे पढ़ ही नहीं पाएं और वो केवल मजदूर और गुलाम बनकर रह जाएं इसलिए सिक्षा की ये आहलत है अगर आप चले जाएं जो सरकारी स्कूल हैं गाओं में उनमें पांच्वी किलास में पढ़ने वाला बच्चा सहरों में पढ़ने वाले दूसरी किलास के बच्चे के बराबर भी नहीं जानता और सिक्षा की हालत ये कर दी गई है हाला कि अब उसमें प्रियास किया जा रहा है बात हो रही है लेकिन हालत अभी तक ये है कि आटमी किलास तक बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा तो अगर बच्चे को फेल ही नहीं किया जाएगा तो पढ़ाने की क्या जरूरत है और उसके अलावा जो सिक्षक है जो रिपोर्ट हमारे हैं आ रही है उन रिपोर्ट के हिसाब से 60 पृतिशत जो सिक्षक है वो उस योग्गे ही नहीं है जो सिक्षक हो सके और सबके बाव्जूद भी लाखों की संख्या में सिक्षकों की कमी है सिक्षा की हालत ये है कि मंने सुप्रीम कोर्ट भी जो गरीब बच्चे हैं जो साधन वीहीन बच्चे हैं जो उनको पढ़ाने के लिए जो कह रही है सुप्रीम कोड भी कहती है कि जो वीकर सेक्शन्स के जो बच्चे हैं प्राइवेट इसकुलों में 25 परतीशा सीटें उनको दी जाएंगी लेकिन आप आंकडे उठा के देख लिजिए आप जा के देख लिजिए कि जो वीकर सेक्श स्कुल के जो टीचर है उस badge कहा कि हम जो गरिब समाज के बच्चे हैं उनको इसलिए नहीं रख सकते कि ぜो हमारे बच्चे पढ़ते हैं उनकी जाती कि जो बच्चे पढ़ते हैं उनमें हीन भावना आ जाएगी तो उनके साथ में हम उने नहीं पढ़ा सकते तो जहां इस तरह की मान सकता हो और सरकारी इस तरपर जो सरकारी स्कूल है उनका भट्टा बिठाने की जो पूरी रणनीती अपना ले गई हो वहाँ सिक्षा विवस्ता पर और कौन ध्यान देगा जोर शाद ये सडेंतर भी है जिसके लिए मैं बार बार कहता भी हूँ कि सिक्षा अर्थ का काम नहीं है एक पुन्य का काम नहीं है ये कमाई का सबसे बड़ा जर्या बन गया है धंदा बन गया है और इसमें ये जो प्राइवेट स्कूल है प्राइवेट कॉलेज है जो इंस्टिटिशन से आकर किसका पैसा लगा है नेताओं का बड़े-बड़े समाज के लोगों को मौका देने के लिए उन्हें पढ़ाने से अपने आपको अलग करने के लिए सिक्षा को इतना महेंगा कर दिया जाए प्राइवेट हाथों में पूरी तरह से दे दिया जाए ताकि वो पढ़ ही ना सकें और उनके बराबर आ ही ना सकें और जो पुरानी इस सिति में वो रहे हैं उसी सिति में उन्हें पहुचा दिये जाए अगर हम देखें तो दुनिया की जो पांस सो मुखे यूनिवरस्टीज हैं जो विश्विद्याले हैं टॉप की विश्विद्याले हैं उन पांस सो विश्विद्यालों में हमारे देश के किसी भी जहाँ उनकी बिल्डिंग से अगर आप उसमें देखें तो पढ़ नहीं सकते बिल्डिंग बनी हैं लेकिन आज की तारिक में वो घुसने के काबिल नहीं है फर्निचर नही धाँ नहीं मैं आखिर कहां से पढ़ाय बच्चे तो शिक्षा की हालत सुधारला नहीं जरूरी है लेकिन इस देश में जो सरकारे हैं वो सिक्षा विवस्ता पर ध्यान नहीं दे रही और जो GDP का कम से कम 8 से 9 प्रितिशत जो पैसा है सिक्षा विवस्ता में देना चाहिए उतना पैसा नहीं दे रही और बुरी हालत में सिक्षा विवस्ता को पहुंचा दिया गया है और जब तक शिक्षा नहीं सुधरेगी, तब तक कुछ भी यहां अच्छा होने वाला है हुआ।